What if government free everything? दोस्तों, अगर हम हाल के वर्षों में जाएं तो हमारे देश में एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी निकल कर आई है जो जिसके सीएम जिस स्टेट में जाते हैं वहाँ फ्री फ्री का वादा करके आ जाते हैं, और जिसका असर ये होता है कि बाकी की जो अन्य पॉलिटिकल पार्टीज होती है वो भी इस तरह का वादा कर देती है। पहले क्या होता था कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज फ्री में लैपटॉप मोबाइल बांट देती थी, या फिर गरीबों को अनाज दे दिया जाता था, या फिर वर्स्ट के सिनारियों में किसानों का कर्जा माफ़ हो जाता था, जिसको कि ऑलरेडी कई सारे इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स क्रिटिसाइज करते थे। पर जब से आम आदमी पार्टी आई है तब से वोटरों को लुभाने के लिए एक नया ट्रेंड चल पड़ा है। Free electricity, free water, free bus services, free metro services, यहाँ तक कि हर मंथ पैसे भी। और यकीन मानिए कि ये सब चीज़ें वोटरों को लुभाती भी है। पर क्या ये सब कुछ सचमुच में फ्री होता है? और अगर ये फ्री होता है तो इसका पैसा कहाँ से आता है? और हमारे वीडियो का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, क्या हो अगर गवर्नमेंट सब कुछ फ्री कर दे? आइए आज इस वीडियो में बात करते हैं। Nobel prize winner Milton Friedman का एक फेमस कोट है कि there is no such thing as free, we pay for everything. जब सरकार फ्री में कुछ देती है तो उसका पैसा वो अपने पॉकेट से नहीं देती है, वो सारा पैसा हमारा और आपका टैक्स पेयर्स का ही पैसा होता है। हाँ, इसमें एक बात हो सकती है कि ये सारा पैसा अमीरों और मिडिल क्लास से टैक्स के रूप में कलेक्ट किया जाता है और जिसको कि फिर गरीबों में बांट दिया जाता है, और इसको आप रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ भी कह सकते हो। ये सुनने में बड़ा अच्छा लगता है कि अमीरों से पैसा उठाया और गरीबों में बांट दिया, पर वेट, इसमें हम गरीबों का बेनिफिट कम और हार्म ज़्यादा करते हैं। और वो कैसे, तो मैं इसके लिए आपको एक Example से समझाता हूँ। इमेजिन करो कि कोई एक गरीब परिवार है जिसके घर में एक बेरोजगार आदमी बैठा हुआ है, तो गवर्नमेंट ने उस परिवार के लिए free food, free electricity, free water और फ्री बस सर्विस की घोषणा कर दी और साथ में उस बेरोजगार आदमी के लिए एक हज़ार रुपया महीना भी फिक्स कर दिया। अब आपको लग रहा होगा कि यार गवर्नमेंट कितनी अच्छी है, गरीब और अनएम्प्लॉयड सेक्शन के लिए कितना अच्छा काम कर रही है। पर अगेन वेट, आप सोचो कि अब उस आदमी के लिए काम करने का क्या इंसेंटिव रह गया है, अब वो काम करना क्यों चाहेगा। पहले वो अगर बेरोजगार रहता, जब गवर्नमेंट की तरफ से उसे कुछ नहीं मिल रहा था तो वो संघर्ष करता, मेहनत करता और अपने लिए कोई ना कोई काम तो ढूंढ ही लेता। आज दिन के सौ रुपये कमाता, फिर धीरे धीरे काम करता, स्किल गेन करता और फिर एक दिन ऐसा भी आता जब वो दिन के एक हज़ार रुपये महीना कमाता और शायद उससे भी ज़्यादा। पर इस फ्री फ्री की पॉलिसी से उसने एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी जो आगे वो अपने आने वाले फ्यूचर जनरेशन के लिए क्रिएट कर सकता था, उसने वो खो दिया और साथ में उसकी वजह से देश की इकोनॉमी में जो कंट्रीब्यूशन मिलता वो भी खत्म हो गया। दोस्तों, इस फ्री free policy का इम्पैक्ट यहीं पर ख़त्म नहीं होता है। दरअसल होता क्या है कि जब आप एक अनएम्प्लॉयड सेक्शन को फ्री में सर्विस देना शुरू करते हो तो जो दूसरा सेक्शन होता है जो कि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स है, लेबर्स है, डेली वेजर्स है, तो उनको अब लगता है कि यार सब कुछ जब गवर्नमेंट फ्री में ही दे रही है तो फिर हम अपना खून क्यों जलाएं, हम इतना मेहनत क्यों करें। और बस यही वो सिचुएशन होता है जब उस देश की इकोनॉमी का बंटाधार होना शुरू हो जाता है।
लेबर्स, डेली वेजर सोचते हैं कि यार जब government सब कुछ फ्री में दे ही रही है तो काम क्यों करें। मिडिल क्लास वाले सोचते हैं कि यार हमारा ही पैसा सरकार टैक्स के रूप में ले लेती है तो हम भी इतनी ज़्यादा मेहनत क्यों करें, हम भी उतनी ही मेहनत करेंगे जितना हमारा डेली का खर्चा हो जाए। इधर फैक्ट्री, कंस्ट्रक्शन, रोड जितने भी एरिया होते हैं वहाँ लेबर का शॉर्टेज हो जाता है, जिससे कि होता क्या है कि अब लेबर नहीं पहुँचेंगे तो सामान बनना भी बंद हो जाएगा, जिससे कि अब सामान की भी शॉर्टेज होना शुरू हो जाती है और जिससे कि इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है। और फिर एक समय ऐसा आता है जब सब कुछ पूरे देश में ठप पड़ जाता है। अब दोस्तों आप सब सोच रहे होंगे कि यार ये सब एक इमेजिनेशन ही तो है, ऐसा सच में कुछ नहीं होता। तो जी नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। कई सारे देशों में ये घट भी चुका है और इसका शाइनिंग Example वेनेजुएला है। उन्नीस सौ अंठानवे में जब वेनेजुएला में प्रेसिडेंट का election हो रहा था तो ह्यूगो चावेस नाम के एक leader ने कुछ ऐसी ही घोषणाएं की थी कि जब वो सत्ता में आएंगे तो गरीबों के लिए सब कुछ free कर देंगे। और एज प्रॉमिस जब वो सत्ता में आए तो उन्होंने ऐसा ही किया, free electricity, free bus, free food, सब कुछ free कर दिया। और शुरू शुरू में तो ये सब बहुत अच्छा लगा, सभी को लग रहा था कि यार सरकार कितनी अच्छी है, गरीबों का कितना ध्यान दे रही है। पर धीरे धीरे इसका नेगेटिव साइड दिखना शुरू हो गया। एज यूजुअल जैसा कि मैंने पहले Example में बताया था कि कंस्ट्रक्शन वर्कर में लेबर की शॉर्टेज हो गई, सामान बनना बंद हो गया, सामान की शॉर्टेज हो गई, धीरे धीरे इन्फ्लेशन बढ़ने लगा और देखते ही देखते पूरी इकोनॉमी ठप पड़ गई। और वो अभी भी चल रही है। 2010 के बाद से अभी भी वहाँ पर इन्फ्लेशन पूरी ऑल टाइम हाई है। उसके बारे में, वेनेजुएला के बारे में कहा जाता है कि 1930 में जो यूएस में डिप्रेशन आया था ये उससे भी डेंजर है। और आप बिलीव नहीं करोगे कि हमारे दुनिया में एक ऐसा देश वेनेजुएला अभी भी है जहाँ पर ये सब सारी चीज़ें घटित हो रही है। जनरली जब हम किसी पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्ट करते हैं तो उनसे ये उम्मीद की जाती है कि जब वो सत्ता में आएंगे तो वो हमारे देश या राज्य में रोड बनवाएंगे, स्कूल बनवाएंगे, हॉस्पिटल बनवाएंगे, कॉलेज बनवाएंगे और जिससे कि देश का विकास होगा। पर ये सब एक लंबा प्रोसेस है, इसमें टाइम लगता है। जबकि जो हमारी पॉलिटिकल पार्टी होती है उनको हर पाँच साल में election में आना पड़ता है और जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज होती है उनको तो हर साल election में आना पड़ता है, क्योंकि हमारे देश में ऑन एन एवरेज हर साल पांच राज्यों के election तो हो ही जाते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज में खुद में ही एक रनर होता है कि मुझे सत्ता में आना है, मुझे सत्ता में आना आना है। और ख़ास करके जो अपोजिशन में होती है जो पॉलिटिकल पार्टी, वो ऐसे लुभावने ज़्यादा देती है ताकि अगली बार जनता उनको चुने। और जनता इन ये जो पॉलिसीज होती है फ्री वाली, इसमें जल्दी से जनता जुड़ भी जाती है। मैं आपको एक Example देना चाहूँगा, ये थोड़ा ऑफ टॉपिक हो जाएगा कि एक सरकार ने अनाउंस कर दिया कि यार इस राज्य की राजधानी में दस हज़ार बेड का एक हॉस्पिटल बनेगा। सुनने में कितना अच्छा लग रहा है, पर आप इसको अलग तरीके से देखिए। मैं आपको बताता हूँ कि यही दस हज़ार बेड को दस हॉस्पिटल में कन्वर्ट कर दिया जाए कि एक एक हज़ार का बेड का हॉस्पिटल होगा और ये उस राज्य के दस एरिया में लगेगा। सोचिए कि कहाँ दस हज़ार बेड का हॉस्पिटल राजधानी में और एक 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 हज़ार बेड का दस हॉस्पिटल उस राज्य के दस एरिया में, कौन सा अच्छा है?
आप जानते हो, लेकिन बात वही है कि वोटर को लुभाना है और वोटर को ये सब सुनने में अच्छा भी लगता है। वेल, मैं थोड़ा सा लगता है कि ऑफ टॉपिक हो गया, पर कोई बात नहीं, चलिए अगले पॉइंट पर बात करते हैं। दोस्तों, इन सब चीज़ों का एक ही Solution है जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, और वो है कि करप्शन को मिनिमाइज करना। मतलब कि आप समझो कि जब तक पब्लिक का ट्रस्ट Government के ऊपर है तब वो इन सब चीज़ें लुभावने चीज़ों में वो नहीं आती है। लेकिन जब Government ही करप्ट हो, जहाँ पर Government के लोग सरकारी जितने भी पैसे वो सब खा जाएं, फिर जो ऑफिसर्स है वो भी पैसे खा जाए, तो पब्लिक को लगता है कि यार जब वो हमारा सारा टैक्स का पैसा उन लोग के पैकेट में जा रहा है तो फिर हमारे पैकेट में भी कुछ ना कुछ आना चाहिए, और इसलिए वो इन सब चीज़ों में अट्रैक्ट हो जाते हैं। पर अगर Government का और पब्लिक के बीच अच्छा खासा ट्रस्ट हो, करप्शन कम हो, सारा पैसा डेवलपमेंट के काम में जाए, रोड बने, सड़क बने, मतलब कि एक ही चीज़ हो गया, फिर और भी हेल्थ सेक्टर, फिर जितना भी एजुकेशन सेक्टर, ये सब चीज़ों में अगर सही से पैसा लगे तो फिर पब्लिक भी बिलीव करती है कि हाँ यार ये सब अच्छा चीज़ है, हमें फ्री का पैसा नहीं चाहिए यार, हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ा दो। चलिए एक सेकंड के लिए मैं मानता हूँ कि हाँ हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर ऐसा सेक्टर है जहाँ पर फ्री में अगर सर्विस दी जाए तो वहाँ पर इंसान की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और जिससे कि ऑल ओवर इकोनॉमी में ही कंट्रीब्यूशन मिलता है। पर ये क्या कि मतलब फ्री में बस सर्विसेज, फ्री में मेट्रो सर्विसेज, फ्री की फूड, मतलब कि जो सबसे गरीब सी गरीब जनता है उनको ये सब मिले वो तो समझ में आता है, लेकिन हमारे देश में 80 करोड़ लोगों को फ्री में राशन मिलता है, मतलब फ्री में नहीं या फिर दो रुपये, भाई दो रुपये फ्री तो हुआ, मतलब दो रुपये कहाँ पच्चीस तीस रुपये किलो का चावल और दो रुपये में मिल रहा है। मतलब आप खुद में ही अपने समाज में देखो कि हमारा समाज इतना गरीब है कि मतलब दो रुपये चावल अस्सी करोड़ जनता खाएगी। मतलब इसको लेकर नीति आयोग ने भी कितनी सारी कंसर्न दिखाई है, पर चूँकि एज यूजुअल Government कोई भी अपने वोटर को छोड़ना नहीं चाहती है तो ये सब कंटिन्यू रहता है। चलिए ये सवाल मैं आप पे छोड़ता हूँ और आपको ये वीडियो कैसा लगा तो इस वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।